Welspun India Welspun group की ही दिग्गज कंपनी, होम टेक्सटाइल सेक्टर में बड़ा कारोबार करने वाली ये कंपनी और बड़ी बड़ी दुनिया भर की कंपनियों के साथ इनकी साझेदारी है। मसलन वॉलमार्ट, अमेजॉन, डीमार्ट, हिंदुस्तान में बिग बाजार, ताज ग्रुप के साथ इनकी पार्टनरशिप्स हैं अलग अलग बिजनेसेस के लिए, I mean supply वगैरह के लिए। और जो दुनिया भर में बेहतरीन टॉयल बनाने का जो कारोबार करती है कंपनी, लगभग लगभग पचासी हजार मीट्रिक टन की क्षमता है और बेड लिनन की नब्बे मिलियन मीटर की क्षमता है इस कंपनी की। आइए मुलाकात करते हैं हम कंपनी के टॉप मैनेजमेंट से, ज्वाइंट MD और सीईओ Welspun India की Dipali Goenka जी हमारे साथ कार्यक्रम में हो रही हैं शामिल, जिन्होंने साइकोलॉजी में ग्रेजुएशन किया है, हार्वर्ड से आपने पढ़ाई की है और टेक्सटाइल बिजनेस करने का तरीका आपने बदला है। क्रिस्टी और मार्था जैसे इंटरनेशनल ब्रांड आपने किए हैं। दीपाली जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, धन्यवाद Zee Business को समय देने के लिए। सबसे पहले एक बार है ना ग्लोबल मूड माहौल पर बात करना चाहता हूँ। स्पेशली अमेरिका में हम देख रहे हैं, वहाँ पे कंजम्पशन को लेकर रिटेल कंपनियों की तरफ से बड़े अलग अलग सी चीजें आ रही है। कोई कंपनी अपना गाइडेंस कट करती है, कोई कंपनी कह रही है कि नहीं ठीक है, किसी के रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं, टारगेट, वॉलमार्ट, ये सारी जो कंपनियां हैं। तो जरा बताएं अमेरिका का मूड माहौल कैसा है, वहां डिमांड कैसी है, क्योंकि आपकी तो बड़ी सप्लाई है वहां पर।
अनिल जी, पहले मैं एक चीज को पहले आपको बोलना चाहूंगी कि हम खाली टॉवल और शीट नहीं बनाते हैं खाली, हम रग्स एंड कार्पेट्स और फ्लोरिंग भी बना रहे हैं।
जी जी Sure
And I I just want to make that very very clear that we are a home solution company.
जी
अब आता है मुद्दा अमेरिका का और ग्लोबल सिनेरियो का।
जी
आज का जो सिनेरियो है वो अभी बहुत म्यूटेड है, वो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और जो ये दिख रहा है कि क्वार्टर थ्री क्वार्टर फोर अभी हॉलिडे सीजन भी थोड़ा कमजोर ही दिख रहा है अमेरिका के अंदर। और मतलब इनके कई काफी रीजंस रहे हैं। सबसे पहले तो फ्रेट एंड लॉजिस्टिक्स रहे हैं, जिन्होंने लास्ट ईयर एकदम ही अपहीवल कर दिया था अनिल जी। और मतलब जो कॉस्ट, एक प्रोडक्ट जो लैंडेड कॉस्ट ही थर्टी परसेंट हो जाए प्रोडक्ट की, तो वायबिलिटी कहां से आएगी? तो रिसेशन तो जाहिर ही था। बट एक चीज और इंपॉर्टेंट है अमेरिका को देखने के लिए कि अमेरिका जो वर्ल्ड का होम टेक्सटाइल कंजम्पशन है, 34% जो होम होम टेक्सटाइल कंजम्पशन है वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से ही आता है। और वहां अगर, और अमेरिका बहुत रेजिलिएंट इकोनॉमी है, लगता है कि एक स्टैगर्ड क्वार्टर्स में ये वापस आ जाएगी। So quarter three quarter four slow रहेंगे, because ये कई, एक तो you know slow इसलिए भी रहेंगे कि एंड ऑफ the year है कई लोगों के लिए, तो हमको जो दिखेगा मूवमेंट होता हुआ हमारे फाइनेंशियल ईयर अप्रैल से दिखना चाहिए। बाकी अगर हम बाकी रीजन्स को देखें, यूके, यूरोप दोनों भी काफी स्लो हैं, वहां पर यूक्रेन वॉर का भी बड़ा इम्पैक्ट दिख रहा है। तो डेफिनेटली सिनेरियो ग्लूम है।
ग्लूमी रहेगा थोड़े दिन, बट आई थिंक अपॉर्चुनिटीज हैं आगे जाकर अनिल जी।
तो आप ये कह रहे हैं दीपाली जी की ज्यादा समस्या यूरोप में, यूके में ज्यादा है, अमेरिका में कम है, और अगर अमेरिका में कुछ रिसेशन या डिमांड कम होने के खतरे दिखे भी तो मार्च के बाद होगी, मार्च तक तो ठीक है, राइट?
हाँ जी, मार्च तक स्लो डाउन है, मार्च तक आपका स्लो डाउन दिखेगा।
ओके, अच्छा, मार्च तक स्लो डाउन रहेगा, ओके, और उसके बाद रीअसेस करेंगे। अच्छा, एक चीज बताइए, तो आपके तो ज्यादातर कस्टमर्स वहीं से हैं, क्या कुछ ऑर्डर कैंसिलेशन हो रहे हैं या ऑर्डर्स नए आने में धीमापन आ रहा है?
तो अनिल जी एक चीज है, जरा अभी हम एक मुद्दे पे बात करते हैं, जरा let me just clarify a few things to you.
जी Ji,
Orders cancel नहीं होते, हमारे 70 to 80% replenishment programs चलते हैं अमेरिका के अंदर और हमारे वेयर हाउसेस भी हैं अमेरिका के अंदर।
okay ओके
So from there we do vendor manage inventories for lot of retailers and we have supply chain analyst sitting also in America, तो हमको पता चलता रहता है कि क्या रेट ऑफ सेल होती है, तो we actually keep on replenishing accordingly.
okay,
तो ऑर्डर्स कैंसिल नहीं होते हैं। यूके यूरोप में स्लो डाउन जाहिर है, पर अपॉर्चुनिटी जरा आप Welspun के नजरिए से देखिए, और जो मैं आपको बताना चाहूंगी, मैं ये कहना चाहूंगी आप सबसे कि आई थिंक हम अभी एक्सपोर्ट्स पे डेफिनेटली फोकस कर रहे हैं, पर एक हिंदुस्तान पे भी फोकस करते हैं। आपने जैसे डीमार्ट बोला और बाकी सब भी बोला, मैं ये बोलना चाहूंगी India is the brightest spot right now for all of us to look at. जो आज हम ये बोलेंगे लास्ट क्वार्टर में 13.5% जीडीपी ग्रोथ हुई है हिंदुस्तान के अंदर। रिटेल जो अपन को दिखता है, रिटेल ग्रोथ हुई है 15 to 20%, and I think India is going to be the economy that the world is looking at, and of course we as we as Welspun are also looking at. जब हम आपने नंबर्स बताए टावल, शीट्स, रग्स, कार्पेट्स के, जो हमारा एक आ, हमारी आ, हम हमारे लिए बहुत important you know production capacities हमने बना रखी हैं, वो इंडिया के लिए भी फोकस्ड हैं। And we are looking at, आज दिवाली तक हम दस हजार स्टोर्स तक पहुंच गए हैं, and Welspun has become the highest distributed brand in the country. तो डेफिनेटली हमारा जोर हिंदुस्तान की तरफ भी रहेगा, और ऑफ कोर्स कोर कैटेगरीज हैं जो America, Europe, rest of the world भी रहेगा। और हमारी दो लाइसेंस ब्रांड्स हैं, Martha Stewart and Scott Living, जिन्होंने हमारी शेल्फ स्पेस अमेरिका में even in these kind of muted environments grow हुई हैं, जो कि खाली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी नहीं हुई है, कनाडा में भी हुई है। और एक और मुद्दे की बात आपको बताना चाहूंगी मैं, हॉस्पिटैलिटी।
हम्म हम्म।
आपने देखा होगा कोविड के टाइम जो वॉलेट शेयर था वो गया था होम इंप्रूवमेंट्स में, हेल्थ एंड वेलनेस पे। आज वो वॉलेट शेयर जा रहा है अपने एक्सपीरियंसेस में, ट्रैवल में, and definitely that is going to become a very important part of our growth as well. And hospitality is on track, and we are definitely going to see an uptake there as well globally.
तो आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की कि भले ही ग्लोबली थोड़ा माहौल ढीला डाला हो, हिंदुस्तान में बड़ी स्ट्रांग डिमांड है, बड़ी अच्छी ग्रोथ है। ये बताएं मैम कि आ, कितना परसेंटेज आपका रेवेन्यू हिंदुस्तान से आता है, कितना एक्सपोर्ट से है?
तो आप देखेंगे हमने एक बिलियन डॉलर किया था लास्ट ईयर रेवेन्यू में, आज इस बार हमने 2100 करोड़ किया इस क्वार्टर के अंदर।
जी जी जी,
हमारा आज की तारीख में करीबन 4.6% आ रहा है for the past six months in the terms of the contribution from retail. और जैसे हम देख रहे हैं हमारा हमारा 2026 का टारगेट है 15,000 करोड़ फ्रॉम एंटायर Welspun India. हमारा एडवांस, हमारा जो बेसिकली इमर्जिंग बिजनेसेस है उसका कंट्रीब्यूशन इस साल 29% रहा है, आगे जाकर 43% होगा। अब उसमें से रिटेल की बात करें तो इस पाई के अंदर 13% हमारा डोमेस्टिक मार्केट होगा, इंक्लूडिंग डोमेस्टिक फ्लोरिंग, जिसने इस क्वार्टर में ही 138% ग्रोथ देखी है। अगर मैं आपको डोमेस्टिक फ्लोरिंग की बात करूं और क्लैरिफाई करूं उस पे, ये हमारा ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट है जो एक्चुअली हमने प्राइमरीली हिंदुस्तान के लिए लगाया था, but it is also now servicing the global markets and India of course, and we saw a 138% jump in our sales this quarter.
Perfect. पिछले क्वार्टर के जो रिजल्ट्स हम देख रहे थे, मार्जिन थोड़े कम हुए, सोलह परसेंट से छह परसेंट के आसपास आए। इसकी कोई खास वजह और क्या रीजनेबल मार्जिन आप आगे चलते हुए मेंटेन कर पाएगी, जरा इसका अंदाजा दें।
So Anil ji, आपने मार्जिन्स की बात करी, पहले हमने कमोडिटी की बात करी, आपको पता ही है और जाहिर है, आपको ये भी बताना चाहूंगी मैं, हमने हमारा एक ओटेक्सा डेटा होता है जिससे हमको वर्ल्ड मैप का सब पता चलता है, सारी हमारी जो कंपेटिटिव कंट्रीज हैं, हमारा share last quarter home textiles में कम हो गया है।
जी हम्म
क्यों हुआ है वो बताना चाहूंगी मैं आपसे। कॉटन की जो कमोडिटी कॉस्ट है हमारी वर्ल्ड से सबसे ज्यादा रही है। आज की तारीख में कॉटन के प्राइसेस कम हुए हैं, जो अभी भी 5 से 7% हायर हैं वर्ल्ड से, एंड धीरे धीरे हमको लगता है वो नीचे आ रहे हैं। फ्रेट की कॉस्ट्स नीचे आ गई हैं, एंड वो भी अभी मतलब जो 30% मैंने बोला कॉस्ट के अंदर, they went up by 58% Anil ji. So you can imagine and say कि आज अगर एक प्रोडक्ट में 80% आपकी कमोडिटी की कॉस्ट है, 30% अगर आपकी फ्रेट कॉस्ट है, तो आप सोच सकते हैं क्या होगा, सही है ना। आगे आप ये देखते हैं हमारा हमारा मार्केट इंटैक्ट है, हमारी सप्लाई चेन इंटैक्ट है, कमोडिटीज जैसे नीचे आएंगी, वर्ल्ड जैसे with start coming in, I think everything will come into place. And एक और चीज बोलूंगी मैं आपको, ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो चलता रहेगा, but I think we should all look at the whole entire strategy and the way that Welspun India has performed. And it, and definitely very, very confident. हमारा US, UK, Europe, rest of the world में हमारा 38% growth हुआ है. And Hindustan will be the brightest spot. Brands will be the focus. America, we are focusing on a licensed brands, hospitality, and UK, Europe में भी हमारी एक हमने brand tie up किया है. We'll, we'll talk about it later when it is signed up, but definitely that again is an opportunity.
Wonderful. तो यानी कि आगे के लिए फ्यूचर काफी ब्राइट और स्ट्रांग नजर आ रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद दीपाली जी समय देने के लिए और कंपनी की योजनाओं के बारे में और ग्लोबल मार्केट्स में जो इस वक्त पोजीशनिंग है, जिस तरह का डिमांड का माहौल है, उसके बारे में हमारे दर्शकों को पूरी राय देने के लिए।